छिपकली के शरीर पर गिरने का क्या अर्थ लगाएँ? हमारे घरों की दीवारों पर रेंगने वाली छिपकली हमारी आपकी नज़र में बहुत मामूली जीव है। लेकिन शकुनशास्त्र मानता है कि यह हमें भविष्य के बहुत से संकेत देती है छिपकली। शकुनशास्त्र में छिपकली या छिपकली पर विस्तृत चर्चा है। इसके मुताबिक ये नन्ही सी जीव जीवन के बहुत से राज संकेतों में बताती है। ईश्वर ने इसे इंसानों के आसपास अपना दूत बनाकर चौकन्ना किया है। इसलिए छिपकली को आधार बनाकर भविष्य में होने वाली घटनाओं का अंदाजा लगाया जा सकता है। छिपकली के शरीर पर गिरने को लेकर बहुत सी आशंकाएँ लोगों के मन में रहती हैं, खासतौर पर महिलाओं के। वे अलग अलग लोगों से पूछती हैं। आज हम शकुनशास्त्र के आधार पर छिपकली से जड़ी सारी काम की बात बताएँगे। तो सबसे पहले जानते हैं घरों में दिखने वाली छिपकली के बारे में क्या कहता है शकुनशास्त्र। वन दिन में भोजन करते समय यदि छिपकली का बोलना सुनाई दे शीघ्र ही कोई शुभ समाचार मिल सकता है या कोई शुभ फल प्राप्त हो सकता है। हालाँकि ये घटना बहुत कम होती है क्योंकि छिपकली अधिकांश रात के समय बोलती हैं। टू छिपकली का माथे पर गिरना शुभ माना जाता है। अगर माथे पर गिरती है तो कहीं से संपत्ति मिलने की संभावना बढ़ जाती है। थ्री अगर छिपकली समागम करती दिखे तो किसी पुराने मित्र से जल्द मिलना हो सकता है। चार छिपकली अगर लड़ती दिखे तो किसी के साथ झगड़ा होने की आशंका है, इसलिए उस दौरान अपने आवेश पर नियंत्रण रखना चाहिए, अन्यथा किसी प्रियजन से विवाद हो सकता है। पाँच आपका ध्यान छिपकली पर तब जाए जब वह समागम से अलग हो रही थी तो किसी प्रियजन से बिछुने का दुख सहन करना पड़ सकता है। सिक्स नए घर में प्रवेश करते समय यदि गृहस्वामी को छिपकली मरी हुई व मिट्टी लगी हुई दिखाई दे तो सावधान रहना चाहिए। उसमें निवास करने वाले लोग रोगी हो सकते हैं, ऐसा शकुन शास्त्र कहता है। इस अपशकुन से बचने के लिए पूरे विधि विधान से पूजा के बाद ही नए घर में प्रवेश करना चाहिए। सात नाक पर छिपकली गिरना शुभ है, इससे जल्द ही भाग्योदय होने के संकेत मिलते हैं। एट दाहिने कान पर छिपकली का गिरना यानी आभूषण की प्राप्ति होगी। नौ बाएँ कान पर छिपकली का गिरना यानी आयु में वृद्धि, जो कि शुभ संकेत है। दस यदि छिपकली आपके बालों पर गिरती है तो आपको अपने स्वास्थ्य को लेकर सचेत हो जाना चाहिए क्योंकि इससे जीवनहानि का संकेत मिलता है। ग्यारह मुख पर छिपकली गिरना यानी मधुर भोजन की प्राप्ति होगी। बारह बाएँ गाल पर छिपकली गिरना यानी पुराने मित्र से मुलाकात होगी। दाहिने गाल पर छिपकली गिरना यानी आपकी उम्र बढ़ेगी। तेरह गर्दन पर छिपकली गिरने का मतलब यश की प्राप्ति होगी। चौदह दाढ़ी पर छिपकली गिरने का मतलब आपके सामने जल्दी ही कोई भयावह घटना हो सकती है।
पंद्रह मूंछ पर छिपकली गिरना यानी समापन की प्राप्ति। सोलह भौहों पर छिपकली गिरना यानी धन हानि। सत्रह दाहिनी आंख पर छिपकली गिरने का मतलब किसी दोस्त से मुलाकात होगी। बाईं आंख पर छिपकली गिरने का मतलब जल्द ही कोई बड़ी हानि होगी। अठारह कंठ पर छिपकली गिरने का मतलब शत्रुओं का नाश होगा। उन्नीस दाहिने कंधे पर छिपकली गिरने पर विजय की प्राप्ति होती है। बाएं कंधे पर अगर छिपकली गिरे तो नए शत्रु बनते हैं। बीस दाहिनी भुजा पर छिपकली गिरे तो धन लाभ मिलता है। बाईं भुजा पर छिपकली गिरने से संपत्ति छीनने की आशंका बढ़ती है। इक्कीस दाहिनी हथेली पर छिपकली गिरने से कपड़े मिलते हैं। बाईं हथेली पर छिपकली गिरने पर धन की हानि होती है। बाईस छाती के दाहिनी ओर छिपकली गिरने से जल्द ही ढेर सारी खुशियां मिलती हैं, जबकि बाईं ओर गिरने से घर में ज़्यादा क्लेश होता है। तेईस पेट पर छिपकली गिरने से आभूषण की प्राप्ति होती है। चौबीस कमर के बीच में अगर छिपकली गिरे तो आर्थिक लाभ मिलता है। पच्चीस पीठ पर दाहिनी ओर छिपकली गिरने से सुख मिलता है, जबकि बाईं तरफ छिपकली गिरने का मतलब रोग का दस्तक देना है। छब्बीस पीठ पर बीच में अगर छिपकली गिरती है तो घर में कलह होती है। सत्ताईस नाभि पर छिपकली गिरने से मनोकामनाएं पूरी होती हैं। अट्ठाईस दाहिनी जांघ पर छिपकली गिरने से सुख मिलता है, वहीं बाईं जांघ पर छिपकली गिरने से शारीरिक पीड़ा होती है। उनतीस दाहिने घुटने पर छिपकली गिरने से यात्रा का संयोग बनेगा। बाएं घुटने पर छिपकली गिरने का मतलब बुद्धि की हानि है। तीस दाएं पैर या दाएं एड़ी पर छिपकली गिरना यानी यात्रा से लाभ मिलता है। बाएं पैर या बाईं एड़ी पर छिपकली गिरने से बीमारी या घर में कलह होगी, दुख मिलेगा। इकतीस दाएं पैर के तलवे पर छिपकली गिरने का मतलब ऐश्वर्य की प्राप्ति है। बत्तीस बाएं पैर के तलवे पर छिपकली गिरने का मतलब व्यापार में हानि होगी।